Hello everyone, welcome once again on Himalaya Edu Hub YouTube channel. दोस्तों, आज का सेशन CUET 2025 की preparation कर रहे स्टूडेंट्स के लिए डेडिकेटेड है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ये जानना चाहते हैं कि सर अब जो आगे एग्जाम होना चाह है उसकी टेंटेटिव डेट्स जो है लगभग सभी को पता ही है कि 15 से 31 मई के बीच में इसका एग्जाम होना है। और 15 से 31 मई को दोस्तों सिक्स मंथ्स, छह महीने बाकी है। तो छह महीने में कैसे प्रिपेयर कर लें हम? अच्छा, इससे भी बड़ी दिक्कत यह है कि केवल CUET की preparation नहीं करनी है, साथ में बोर्ड्स भी है, है ना। तो एक तो छह महीने में जो स्ट्रेटजी हमारी होनी चाहिए कि हम छह महीने में कैसे प्रिपेयर कर लें, और दूसरा बोर्ड एग्जाम के साथ, बोर्ड्स के साथ में कैसे प्रिपेयर कर लें। तो ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पर मैं स्टूडेंट्स को थोड़ा सा गाइड करना चाहूंगा कि कैसे आप प्रिपेयर कर सकते हैं। हाँ, कुछ स्टूडेंट्स हैं जो CUET में अपना टारगेट लेके चल रहे हैं, डिजायर्ड यूनिवर्सिटी की दिल्ली यूनिवर्सिटी में हो जाए, इसमें हो जाए, इसमें हो जाए, है ना, जामिया में हो जाए, ये बहुत बड़ी यूनिवर्सिटीज जो टॉप उनके डिजायर्ड यूनिवर्सिटीज हैं उनमें हो जाए, बीएचयू में हो जाए। लेकिन वो सीधा सा यूं सोच के बैठे हैं कि बोर्ड्स तक सिर्फ बोर्ड्स पे ध्यान देना है, उसके बाद देखेंगे अगले दो महीने में। बोर्ड्स के बाद आपको CUET एग्जाम में मिलेंगे केवल टू मंथ्स। और दोस्तों दो महीने में CUET की तैयारी नहीं कर पाओगे दो महीने में। क्यों? क्योंकि स्टूडेंट्स को लगता है कि डोमेन सब्जेक्ट हैं तीन, वो तो हमारे चल ही रहे हैं बोर्ड्स के साथ, और बाकी जो जनरल पेपर है जिसमें लैंग्वेज है, मैथ्स है, रीजनिंग है, इंडिया जीके है वो, और उसके अलावा डोमेन की प्रैक्टिस, टेस्ट सीरीज सारी दो महीने में नहीं होती है। तो जो स्टूडेंट्स बोर्ड्स तक ये सोच रहे हैं कि हम अभी all the focus focus will be on boards, और जब बोर्ड्स कंप्लीट हो जाएंगे तो लास्ट के दो महीने में सब कुछ कर लेंगे, वहां जाके थोड़ा सा गेम बदलने लग जाता है दोस्तों। वहां जाके आप लोग CUET में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाओगे। कहीं ऐसा ना हो कि आप एक दो मार्क्स से आपके CUET में डिजायर्ड यूनिवर्सिटी से रह जाएं। आप बोर्ड्स के साथ आराम से प्लान करोगे अगर तरीके से, तो बोर्ड्स के साथ आप आराम से छह महीने के अंदर अपने CUET में मार्क्स बहुत शानदार कर सकते हो। कैसे? देखो अपन जानते हैं। सबसे पहले आप अगर CUET की बात करो, आपके तीन तो डोमेन सब्जेक्ट हैं, तो डोमेन तो आपके वही रहेंगे जो आप बोर्ड्स में पढ़ रहे हो, वही CUET के अंदर रहेंगे, उनमें कोई खास चेंज है ही नहीं। सिर्फ क्वेश्चन पूछने का जो पैटर्न है वो चेंज हो जाता है। बोर्ड्स में डिस्क्रिप्टिव होगा, आपको लिखना होगा सब कुछ, जबकि CUET में एमसीक्यूज होंगे, सिर्फ ये चेंज होगा। बाकी अगर आप बोर्ड्स में बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे हैं, आपके डोमेन सब्जेक्ट्स बहुत अच्छे हैं, तो ये आपको CUET में सीधा सीधा फायदा देगा। लेकिन आपको क्या करना है दोस्तों कि यहां पर बोर्ड्स में तो आपका डिस्क्रिप्टिव होगा और CUET के अंदर आपके जो डोमेन सब्जेक्ट्स हैं CUET में ये एमसीक्यू के माध्यम से पूछा जाएगा। तो आप क्या कर सकते हैं, डोमेन पढ़ते रहो, बोर्ड में आपकी तैयारी हो ही रही है, साथ में आप ज्वाइन कर लो डोमेन के लिए टेस्ट सीरीज। कहीं से भी आप टेस्ट सीरीज मार्केट से परचेज कर सकते हैं, online test series available so many. हमारे पास में बहुत ही शानदार जो है टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। आप Himalaya edu hub app download करके यहां से भी टेस्ट सीरीज परचेज कर सकते हैं, है ना। बहुत सारे स्टूडेंट्स इसको ऑलरेडी परचेज किए हुए हैं और हमने इसमें बहुत ही एक एफर्ट्स, बहुत ज़्यादा एफर्ट्स डाल के और रिसर्च के बाद ये टेस्ट सीरीज तैयार हो रखी है। तो आप यहाँ से टेस्ट सीरीज ले सकते हैं और फॉर that matter आप टेस्ट सीरीज कहीं से भी परचेज करके आप उसकी तैयारी, आपके डोमेन सब्जेक्ट की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं CUET में। तो आपको डोमेन सब्जेक्ट बोर्ड में और CUET में अलग-अलग प्रिपेयर करने की जरूरत नहीं है, आपका दोनों में एक साथ ही हो जाएगा, तीन जो मुख्य सब्जेक्ट हैं। लेकिन टेस्ट सीरीज साथ में ज्वाइन कर लोगे तो आपका CUET का बहुत अच्छा डोमेन सब्जेक्ट जो है CUET में बहुत बढ़िया हो जाएगा। इतनी बात आपको मेरी समझ में आई गई होगी। और फिर लास्ट के दो महीने में आप कोई भी क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सक करके, जब बोर्ड्स हो जाएंगे आपके तो बाद में दो महीने में आप कोई भी, अ, क्रैश कोर्स जो है ज्वाइन कर सकते हैं और उसमें आप दो महीने में आराम से शानदार आपकी CUET की तैयारी हो जाएगी। तो डोमेन के लिए क्या करना है, डोमेन के लिए आपको अभी अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ टेस्ट सीरीज अलग से दो, एमसीक्यू पैटर्न में है टेस्ट सीरीज, और बाद में आप क्रैश कोर्स कर सकते हैं। क्रैश कोर्स हमारे पास भी अवेलेबल, अ, रहेंगे, उस समय हम क्रैश कोर्स ले रहे होंगे ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों। तो आप ऑनलाइन ऑफलाइन जैसे आपको सुविधा हो आप क्रैश कोर्स बाद में ले सकते हैं इफ एंड when required. अगली बात आ जाती है जनरल टेस्ट की। जो आपके जनरल टेस्ट हैं उनमें कौन-कौन से सब्जेक्ट हो सकते हैं, तो एक तो मैथ्स ही है, एक रीजनिंग है, इसके अलावा आपका इंडिया जीके है, और इंडिया जीके के अलावा आपके लैंग्वेजेस है लाइक हिंदी इंग्लिश। इस पेपर की पूरी पूरी तैयारी आपको करनी होगी और इस पेपर की पूरी पूरी तैयारी लास्ट के दो महीने में होना बहुत, it is not very hard nut to crack, बहुत ज्यादा आपको मुश्किल भी नहीं होती है। लेकिन आप अगर साथ में तैयारी करके मार्क्स अच्छा लाना चाहते हैं या टेस्ट सीरीज में अच्छा परफॉर्म करके you want to be in your desired university, तो आपको मार्क्स स्कोर करना है एज मेनी एज पॉसिबल, और उसके लिए आपको बहुत दिक्कत हो सकती है। It will not be a cake walk. अगर आप थोड़ा सा इसको ध्यान में ना रखो तो आप बोर्ड के बाद में दो महीने आपके पास में समय कम पड़ सकता है। क्या करें सर, मैंने आपको बताया, देखो इंग्लिश को प्रिपेयर कैसे कर सकते हो, एक पूरा सेपरेट वीडियो उस इंग्लिश सब्जेक्ट के ऊपर मैंने लिया है, जिसमें मैं, मैंने बताया है कि इंग्लिश सब्जेक्ट को बोर्ड्स के साथ कैसे प्रिपेयर किया जा सकता है। उसका मैं आपको एक आउटलाइन दे देता हूं। देखो दोस्तों, इंग्लिश तीन पार्ट्स में होती है। सबसे पहले ग्रामर, कॉम्प्रहेंशन एंड वोकैब, है ना। अगर हम इंग्लिश सब्जेक्ट की बात करें तो इंग्लिश में तीन पार्ट में डिवाइडेड है। इंग्लिश में ग्रामर, वोकैब और कॉम्प्रहेंशन। कॉम्प्रहेंशन आप बोर्ड्स के बाद कर सकते हो आराम से, बोर्ड से पहले ना भी करो तो कोई दिक्कत नहीं है। वैसे बोर्ड्स में अगर आप करोगे तो पैसेज तो आप बोर्ड्स के लिए भी पढ़ोगे ही, है ना, तो कॉम्प्रहेंशन तो आपका ऑलरेडी साउंड होता है, और जब आप बोर्ड्स के लिए प्रिपेयर करते हो तो और साउंड हो जाता है। तो और कॉम्प्रहेंशन का पार्ट बहुत छोटा है, दो है बस, पैसेज और sentence rearrangement, passage and sentence rearrangement, ये दो पार्ट है। ये दो पार्ट आपके बोर्ड के बाद आराम से थोड़े ही दिन में हो जाते हैं। इन दोनों को मिला के 10 से 15 दिन का समय चाहिए आपको, 10 टू 15 डेज में, डेज में ये दोनों बहुत आराम से प्रिपेयर हो सकते हैं। इनफैक्ट 10 टू 15 आवर्स इसकी पूरी लॉजिक को समझने में चाहिए, और उसके बाद प्रैक्टिस, दैट इज इट। इसमें कोई ज्यादा समय लगता ही नहीं है, 15 टू 20 आवर्स के अंदर पूरा ही प्रिपेयर हो जाता है। अब बचा हमारा ग्रामर और वोकैब। तो देखो ये दोनों पोर्शन एक साथ बोर्ड्स के बाद तैयार नहीं हो पाएंगे, याद नहीं होंगे, ठीक है ना। ग्रामर तो फिर भी हम आपके लास्ट में करवा देंगे, लेकिन वोकैब आपको अभी से पढ़नी चाहिए। तो आप अगर आज से केवल 15 से 20 मिनट वोकैब याद करते हैं, कितनी देर, 15 से 20, 15 to 20 minutes from any book और एनी सोर्स अवेलेबल। एनी बुक का मतलब प्रीवियस होना चाहिए और थोड़ा रिलेवेंट बुक होना चाहिए जिसमें प्रीवियस ईयर का मैटर ज्यादा हो। प्रीवियस ईयर आप देख सकते हैं, उसके लिए बहुत सारी बुक्स अवेलेबल है, उसके लिए हमारे पास भी मैटर है, आप चाहें तो कमेंट करके बता सकते हैं, हम आपको डायरेक्ट भी अवेलेबल करवा देंगे, पीडीएफ और जो भी सोर्सेज हैं। तो वोकैब आप 15 से 20 मिनट रोज पढ़ना शुरू करो। पैसेज और सेंटेंस रीअरेंजमेंट आपके आराम से बोर्ड्स के बाद तैयार हो जाएगी। ग्रामर हम फिर पढ़ेंगे बोर्ड्स के बाद में आराम से, लेकिन अगर आप चाहो कि बोर्ड्स के बाद ग्रामर और वोकैब दोनों पढ़ लो तो इट इज नॉट पॉसिबल, है ना। थोड़ा प्रैक्टिकल होके सोचो। जब मैं शब्द कहता हूं इम्पॉसिबल तो फिर कुछ लोग कहते हैं सर इम्पॉसिबल तो कुछ होता ही नहीं है। ठीक है, ट्रू है, लेकिन थोड़ा प्रैक्टिकल होके सोचोगे ना तो आपको ये लगेगा कि ग्रामर और वोकैब जो है साथ में प्रिपेयर करना बहुत मुश्किल है, कुछ ना कुछ छूट जाएगा। इसलिए वोकैब 15 मिनट पढ़ो। अगर आप रोज 15 मिनट वोकैब अब से पढ़ते हो तो बोर्ड्स के साथ आपके CUET के अंदर कंप्लीट हो जाएगा, आपके 100% मार्क्स आएंगे, है ना, 200 मार्क्स आ जाएंगे पूरे के पूरे। क्योंकि बाद में ग्रामर और पैसेज रीअरेंजमेंट के लिए तो हम बैठे हैं ना, आप हमारे पास में क्रैश कोर्स के लिए भी आ सकते हैं या बाद में और प्रिपेयर कर सकते हैं कहीं से भी। इसके बाद मैथ्स, रीजनिंग और इंडिया जीके। देखो इंडिया जीके के लिए आप थोड़ी थोड़ी तैयारी शुरू जरूर कर दो, है ना, थोड़ा थोड़ा जो भी आपको टाइम मिले बोर्ड्स के अलावा कोई भी बुक आप प्रेफर कर सकते हैं, जो मार्केट में बहुत सारी बुक्स अवेलेबल है, बहुत सारा मैटर अवेलेबल है। मैथ्स और रीजनिंग भी आप लोग प्रैक्टिस शुरू कर सकते हैं। और बेसिकली मैं कहूंगा कि आप इसमें प्रीवियस ईयर पीवाईक्यूज को थोड़ा सा साथ में लेके चलो, प्रीवियस ईयर देखते चलो इंडिया जीके में भी, और प्रैक्टिस जो मैथ रीजनिंग की है उसमें भी। अब देखो मैथ्स की यूट्यूब चैनल, हमारे यूट्यूब चैनल पे मैथ्स की क्लास चल रही है रेगुलर, आप यहां से देख सकते हैं, है ना।
शानदार तैयारी चल रही है यूट्यूब चैनल पे, फ्री क्लासेस लग रही हैं, आप हमारे यूट्यूब चैनल को फॉलो करो और वहां से आप मैथ्स देखोगे तो आपको मैथ्स की preparation आपकी कंप्लीट हो सकती है। इसके अलावा इंडिया जीके का आपके पास में बहुत सारा मैटर अवेलेबल है, प्रीवियस ईयर को थोड़ा थोड़ा साथ में लेकर चलो, ठीक है। रीजनिंग की बहुत सारी क्लासेस हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर ऑलरेडी अवेलेबल है, आप चाहें तो इनमें से कोई भी एक सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट आराम से प्रिपेयर कर सकते हैं। इंग्लिश में कुछ नहीं करना, पंद्रह मिनट वो क्या पढ़नी, केवल फिफ्टीन मिनट्स, ये सब्जेक्ट कंप्लीट है, ठीक। उसके अलावा मैथ, रीजनिंग और जीके, इनमें से कोई भी एक सब्जेक्ट पढ़ना आप शुरू कर सकते हैं। कहां से? प्रीवियस ईयर, कोई और रेफरेंस बुक्स हैं या फिर हमारा यूट्यूब चैनल है, सब कुछ आप बोर्ड्स के साथ आराम से प्रिपेयर कर सकते हैं। लेकिन छोड़ देना बिल्कुल पूरी तरीके से ये गलत है। डोमेन के लिए भी आप अपनी तैयारी करते रहो, लेकिन बस टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लो डोमेन के लिए, है ना। एवरी संडे हो जाती है टेस्ट सीरीज, या वीक में दो दिन हो जाती है, है ना, वीक में दो बार या वीक में एक बार। इस तरीके से आपकी डोमेन जो तैयार हो रहा है वो CUET के लिए भी हो जाएगा और बोर्ड के लिए भी हो जाएगा, कोई उसमें अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं आपको। इंग्लिश में ओनली फिफ्टीन मिनट्स देने, बाकी इंडिया जीके के लिए कोई भी रेफरेंस बुक या प्रीवियस ईयर थोड़ा थोड़ा देखते चलो, आराम से लास्ट दो महीने में टॉप क्लास तैयारी हो जाएगी। लास्ट में आप कहीं से भी आप क्रैश कोर्स कर लो और टेस्ट सीरीज दे दो। तो ये है दोस्तों कि बोर्ड्स के साथ कैसे मैनेज कर सकते हो आप तैयारी, और अगले छह महीने में हमारी प्लानिंग क्या होनी चाहिए। छह महीने की प्लानिंग, डोमेन की टेस्ट सीरीज स्टार्ट करो और जो जनरल पेपर है उसके लिए इस तरीके से तैयारी करो जो मैंने आपको बताई है। आप बोर्ड्स के बिना भी बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हो इसमें छह महीने में, और बोर्ड्स के साथ तो आप बहुत बढ़िया तरीके से और कर ही सकते हो, ठीक है। तो इस सेशन में मैंने आपको ये बता दिया है कि छह महीने में हमारी प्लानिंग क्या होनी चाहिए। Test series is very important, है ना। Test series eliminate silly mistakes. जो ये एमसीक्यू पैटर्न होते हैं ना दोस्तों, इसमें सिली मिस्टेक्स बहुत होती है। लिखने में, डिस्क्रिप्टिव पेपर में सिली मिस्टेक्स का कोई काम नहीं है, जो सोचोगे वो लिख दोगे, है ना। और एमसीक्यू में बहुत सारी सिली मिस्टेक्स होती है। कौन कौन सी होती है? आंसर सोचा कुछ है और क्लिक कुछ और हो गया, ये कर दिया है, है ना। सीबीटी होगा तो उसके अंदर भी इस तरह की दिक्कत हो जाती है। या टाइम मैनेजमेंट, टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा है, टाइम ज्यादा लग रहा है हमको चीजें करने में और टाइम खत्म हो गया है, ठीक है। या फिर थोड़ा सा एग्जाम का प्रेशर होता है, वो सब चीजें हम टेस्ट सीरीज से सीख सकते हैं। तो test series is one of the most important equipment to crack any competitive examination, be it CUET और एनी अदर एग्जामिनेशन। तो टेस्ट सीरीज दो और उसके अलावा जनरल पेपर को आप इस तरीके से तैयार करो। इंग्लिश के बारे में मैंने पूरा वीडियो बनाया। अच्छा, अपने पास हिमालय एजू हब का आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो। हिमालय एजू हब एप्लीकेशन जब आप डाउनलोड करोगे तो आपके पास में ऑप्शंस रहेंगे, है ना। वहां पर लाइव कोर्सेज हैं, वहां पर टेस्ट सीरीज है, बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज है। Then उसके बाद क्रैश कोर्सेज भी हमारे पास होंगे ऑनलाइन एंड ऑफलाइन, तो आप वो क्रैश कोर्स भी यहाँ से ले सकते हैं, हमसे जुड़ सकते हैं। उसके अलावा यूट्यूब चैनल अगर किसी के सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा दो ताकि आपको वीडियोस और दिखे। मैंने इंग्लिश के इतने सारे सेशन ले रखे हैं, आप अपने चैनल से वीडियो जब देखेंगे हिमालय एजू हब से लाइव सेशन जब आप देखेंगे इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ्स, तो आपके बहुत सारे सब्जेक्ट्स के बहुत सारे वीडियोस दिखेंगे, उससे आपको पता भी चलेगा और बहुत आपको हेल्प मिलेगी। मैंने काफी सारे सेशंस उसके ऊपर फ्री ले रखे हैं अपने चैनल पे, तो आप जाके वो क्लासेस देखो, आपको बहुत ज्यादा हेल्प वहां से मिलेगी। और उसके बाद में जब आपके बोर्ड्स हो जाएं तो आके मिलो, उसके बाद में आपकी बहुत अच्छी तैयारी भी करवाएंगे। और साथ में कोई ना कोई आप सब्जेक्ट लेके इस तरीके से चल सकते हो कि आपका बोर्ड्स और CUET दोनों की छह महीने में बहुत अच्छी तैयारी हो सके। ठीक है, तो अगर आपको मेरी बातें ठीक लगी हो तो सेशन को शेयर करना, लाइक करना, कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।